दोस्तों, आप लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज यहाँ पर मैं बनाई हूँ मटका कुल्फ़ी, जो कि मैं भी पहली बार बनाई हूँ। बहुत ही अच्छा बना, बहुत ही टेस्टी और सबसे बड़ी बात, गर्मियों के दिन में अगर icecream मिल जाए तो क्या कहना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमको आधा कप चीनी लेना है और उसमें कम से कम दस बारह जो है काजू और दस बारह पीस जो है अपने को बादाम डाल देना है। इसको हमको सभी को मिक्सी के, मिक्सी में ग्राइंड करना है और उसमें हम डालेंगे इलायची, जिसको मैं छील रही हूँ, छिल के ही डालेंगे। इससे इसका टेस्ट जो है बढ़ जाता है और इन सभी को हमको मिक्सी में पीस लेना है, बारीक पीसना है। वाकई में घर में अगर कुल्फ़ी बने तो बहुत ही अच्छा लगता है और इस प्रकार का बनाने में बहुत ही सरल और बहुत ही जल्दी बनता है। मैं भी इसको पहली बार ट्राई करी हूँ तो सोची चलिए वीडियो बना के आपको शेयर करती हूँ। ये देखिए मिक्सी में मैं पीस रही हूँ। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और बच्चों को भी खिलाइएगा, बच्चे खुश हो जाएंगे क्योंकि ये इतना जल्दी बनता है कि मैं इसके बारे में सोची नहीं थी। और ये देखिए बारीक पाउडर बन चुका है और इसको हमको क्या करना है कि एक तरफ रख देना है। और अब हमको एक कटोरी में जो फ्रेश क्रीम होता है, मार्केट में मिल जाता है, सुपर मार्केट में मिल जाता है, और इस फ्रेश क्रीम को हमको एक डिब्बा ले लेना है। इसमें ढाई सौ एम एल रहता है और इसी क्रीम का ही हमको बनाना है मटका कुल्फ़ी। और इस पूरे क्रीम को हमको निक-, निकाल लेना है। और याद रखिएगा ये बहुत ही ज़्यादा चिल्ड होना चाहिए। अगर मार्केट से लेके आएंगे तो उसको आप फ्रीज़र में रख दीजिएगा दो चार घंटे के लिए, उसके बाद ही इसको बनाइएगा। और ये पूरी तरह से निकल नहीं पाया है तो इसको मैं काट के ये देखिए निकाल रही हूँ, क्योंकि इसके अंदर में बहुत सारा जो है क्रीम था। और इस पूरे क्रीम को हमको क्या करना है, अच्छी तरह से फेंटना है। और सही में घर में अगर कोई चीज़ बनाया जाए तो वाकई में बहुत ही अच्छा बनता है। हम लोग फिर भूल जाएंगे कि हमको बाहर जाके भी इसको खाना है करके, घर में इतना टेस्टी बना। और इसको अच्छी तरह से हमको चम्मच की सहायता से फेंटना है और इसको अच्छ-, बहुत ज़्यादा ही फेंटना है, कम से कम पाँच से दस मिनट फेंटना है ताकि ये जो है अच्छी तरह से फ्लफ़ी हो जाए। इसको लगातार एक ही डायरेक्शन में ये देखिए फेंट रही हूँ। इसी प्रकार से आपको भी फेंटना है और फेंटने से ये बहुत ज़्यादा हल्का हो जाता है। एक तो वैसे ही वो क्रीम हल्का है, लेकिन इसको फेंटने से ये बहुत ज़्यादा जो है हल्का हो जाता है। लगातार इसको हमको फेंटते जाना है।
और एक ही डायरेक्शन में ही फेंटिएगा, इस चीज़ का याद रखिएगा आप। ये देखिए कितना अच्छे से एक प्रकार का फ्लफ़ी हो गया है। और इसमें हम जो पाउडर अभी बनाए हैं, शक्कर, काजू, बादाम का, उसको हमको थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिलाते जाना है। एक साथ पूरा मत डाल दीजिएगा थोड़ा थोड़ा करके हम मिलाएँगे। इसमें एक्स्ट्रा हमको दूध दूध कुछ अभी डालना नहीं है, इतने में ही अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। लगातार इसको चलाते जाइए। और बच्चे अगर, बच्चों को तो icecream बहुत पसंद है, उनको तो गर्मी के दिन में कुछ ना कुछ खाने का मन करता है तो आप इसको बहुत जल्दी बना सकते हैं और बच्चों को खिला सकते हैं। बच्चे क्या, बड़े भी खा सकते हैं। तो हमारे घर में मैं बनाई थी तो सभी को यकीन नहीं हो रहा था कि मैं भी बनाई हूँ करके, उनको लगा मार्केट का है। मैं बोली, नहीं, मार्केट का नहीं, मैं घर में ही बनाई हूँ। तो बहुत खुश हो गए। और इसमें मैं क्या करी, कटोरी में थोड़ा सा एक घंटा पहले केसर डालकर भिगो दी थी, उसको भी हमको इसमें मिला देना है। इससे इसका कलर जो है बहुत सुंदर और टेस्ट भी बढ़ जाता है। लगातार इसको देखिए, इसको लगातार अच्छी तरह से लगातार चम्मच की सहायता से मिक्स कर लीजिए। और ये घोल जो है, यानी एक प्रकार का पेस्ट जो है बनकर ये रेडी हो चुका है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगी कि घर में जो चाय पीने वाला जो कप होता है ना, उसी में <laughs> इस, इसको भर के बनाऊँगी icecream. ये देखिए, आजकल कुल्हड़ का में चाय पीने में बहुत अच्छा लगता है तो मैं भी कुल्हड़ वाला ही कप ले आई थी, उसी में ही मैं इसको डाल रही हूँ। ये देखिए तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और आप भी एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। आप लोगों से एक निवेदन है कि मेरे चैनल में जो नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल मेरे चैनल को बहुत ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। आप लोगों से ये विनती है ताकि मैं भी जो है कुछ अच्छी तरह से कुछ रेसिपी बना सकूँ। क्या है कि आप लोग कमेंट्स करते हैं तो मुझे बहुत खुशी होती है। तो ये देखिए दोनों कप में मैं कुल्हड़ में icecream डाल चुकी हूँ और ये दोनों इस प्रकार से हमको भर देना है। और उसमें गार्निश करने के लिए मैं पिस्ता, काजू और बादाम करके रखी थी पहले से, उसके छोटे छोटे टुकड़े उसको हम सजावट कर रहे हैं। और ऊपर से हम केसर वाले धागे भी से, से, से भी सजावट करेंगे। तो बहुत ही सुंदर दिख रहा है। ये देखिए, बहुत ही सुंदर, बिल्कुल मार्केट जैसा ही लग रहा है। अब इसको हम क्या करेंगे, जो खाना गर्म करने वाला जो पॉलीथीन आता है ना, उससे इसको हम कवर कर देंगे। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। मैं आपको यकीन नहीं हो रहा है कि घर में बनकर तैयार हो चुका है। अब इसको हम, ये देखिए खाना गर्म करने वाला जो पॉलीथीन आता है उसको हम क्या करेंगे, इसको अच्छी तरह से कवर कर देंगे। इन्हें एक प्रकार से इसको लॉक कर देंगे ताकि इसके अंदर जो है बर्फ़ जो है अच्छी तरह से जा ना पाए, जम ना पाए और हमारा icecream जो है बनकर तैयार हो जाए। दोनों, देखिए मैं डबल लॉक कर रही हूँ इसको। इस, इसी प्रकार से इसको भी कर देना है, दूसरे वाले icecream को भी कर देना है। और इसको हमको लॉक करने के बाद, अच्छी तरह से लॉक करने के बाद इसको हमको कम से कम 10 से 12 घंटा जो है फ्रीजर में रखना है। यानी आप दोपहर को बना, दोपहर को बनाइए और रात को खाइए, बहुत ही मज़ा आता है। खासकर रात में तो icecream और अच्छा लगता है। तो इसको मैं अब जा रही हूँ फ्रीज़र में रखने। और ये देखिए, अब मैं इसको फ्रिज से बाहर निकालूंगी। 10 से 12 घंटे हो चुके हैं। तो ये देखिए फ्रीज़र में रखा हुआ है, उसको मैं निकाल रही हूँ। वाकई में मन बहुत ललचा रहा है खाने के लिए और देखने के लिए किस प्रकार से बना है करके। और मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, अब मैं इसका कवर को हटा दूँगी। वाह, बहुत ही सुंदर बना है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है दोनों को। ये देखिए कितना अच्छा है, इसका बिल्कुल बर्फ़ तक नहीं ऊपर जमा है और बहुत ही सुंदर दिख रहा है। यकीन नहीं हो रहा है कि मैं बनाई हूँ करके। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और हम फिर मिलते नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.